आज मैं आपको राम जी के बारे में बताऊंगे जब सीता जी का हरण जब राम जी लोग बन गए थे तो उन्होंने कुट्या बनाया अपने लेखर तो वहाँ पे वो लोग रहने रगे तो रावण ने अपने मामा से कहा मारीज से कि रूप बदल के जाओ हीरन का सुन्दर से हीरन का वहाँ पे और सीता जी से सीता जी को उठा के लाओ तो जब सीता जी ने देखा कि वो हीरन कितना सुन्दर है तो राम जी राम जी को सीता जी ने कहा कि जाए प्रभू मेरे लिए वो हीरन लाओ तो जब गए तो उनोंने मारीच को मारा, मारीच अपने असली रूप में आ गया जब, तब वो मर गया, तब मारीच ने रांग जी के आवाज में बोला, नाटक कर रहे थे, कि मुझे बचा लक्षमान, तो लक्षमान अपनी तीर्स, अपनी तीर से एक रेखा बनाए, उसको बोलता है लक्षमान रेखा, और सीता जी से कहा, कि आप यही रुखिये, कभी कही मत जाएगा, तो जब लक्षमान गए, तो रावण रिशी का रूप लेकर आए, और सीता जी जब रिशी को देखा, रावण को, तब उनके लिए वो फन लाई खाने के लिए, तो जब वो रिशी उन से ले रहे थे खाना, तो वो अपने असी रूप में आ गए, और सीता जी को ऐसे खीच लिए, उनने पुश्वक में बाद में, उनको ले गए लंका, और तब जब उनको पता चला, सीता गायब हो गई है, तब वो लोग हनुमान जी को दिया, एक अंगूठी, अपनी अंगूठी निकाल के दी उनको, और हनुमान जी को का कि जो ये सीता, सीता जी को दे करो मेरी अंगूठी, तो पेड पर छुपते सब को देखने लगे, सीता, सीता क्या कर रही है, तो सब कुछ देखने लगे, पेड के उपर तब राक्षसी लोग इसका बुरा बड़ताव कर रहे थी सीता जी का कि रावर से शादी कर लोग और सीता जी कर रहे थी मेरी शादी हो चुकी है राम जी से और राम जी आएंगे मुझे बचा के ले जाएंगे और मुझे बचा के ले जाएंगे तब हनमान जी जब राक्षसी लोग चली गई तो हनमान जी आए छोटे से छोटा सरूब लेकर वो इतने छोटे हो गाए मच्छर जैसे और तब राम जी का भजन गाने लगे और सीता जी को लगा कि तुम एक राक्षस हो तुम राम जी का गुण गा रहे हो ऐसे ही तो हनमान जी ने उनको विश्वास करने के लिए वो अंगूती दिखाई और तब वो चले गई सीता जी ने उनको अपनी एक हार दिया अपना चैन दिया और बोला कि ये भी राम जी को दे दो में तरस से तब उसके बाद जब दे दिया तो राम जी ने हरमान जी को पेजा जब तुम रावन को देखो वो क्या कर रहा है सीता जी के साथ तो वो सीता जी से कहे कि मैं वो फल खानू हो तो वो पेड पे चड़के फल खाने लगे उसे छूटा करके फेक रहे थे एक बाइट काचा फिर फेक दिये ऐसे ऐसे छूटा करके सब फल फेक रहे थे तब रावण सब जब देख लिए तो उनको गुस्सा आया तब सुबे जब लडाई हो रही थी तो रावण जब मर गए लडाई में तो सीताची को बोलोगा योग्धा लेका यार तब दिवारी मनाई गई